अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। एक्सरसाइज आज हम एक्सरसाइज 2.2 डिस्कस करेंगे। इसका फर्स्ट वाला क्वेश्चन है identify the following properties used in the following use in the following के जो नीचे हमें गिवन दिए होंगे, उनमें उनमें कौन कौन सी प्रॉपर्टी यूज की हुई है। तो फर्स्ट वन हमें गिवन दिया हुआ है A plus B is equal to B plus A तो जस्ट इनकी रिप्लेसमेंट की हुई है, जगह तब्दील की हुई है तो हम इनको क्या बोलेंगे? कमोटेटिव प्रॉपर्टी अगर रिप्लेसमेंट सिंपल किया हो तो उसको बोलते हैं कमोटेटिव प्रॉपर्टी और अगर दरमियान में प्लस है तो लिखते हैं विद रिस्पेक्ट टू एडिशन और अगर मल्टीप्लाई लिखा हो तो विद रिस्पेक्ट टू मल्टीप्लिकेशन इसका सेकंड वाला जो पार्ट है, वो है A multiply by B multiply by C is equal to A into B multiply by C तीन नंबर्स हैं, तीन नंबर्स पे लास्ट वाले सॉरी फ़र्स्ट टू को मल्टीप्लाई करके थ्री के साथ मल्टीप्लाई कर दें, या आप लास्ट टू को मल्टीप्लाई करके तो फ़र्स्ट के साथ मल्टीप्लाई कर दें तो इस प्रॉपर्टी को नाम दिया जाता है एसोसिएटिव प्रॉपर्टी ये कौन सी होगी? एसोसिएटिव प्रॉपर्टी अच्छा दरमियान में मल्टीप्लाई का साइन है तो विद रिस्पेक्ट टू मल्टीप्लिकेशन इसको राइट करेंगे, ठीक है? इसका जो आपके पास थर्ड वाला पार्ट है थर्ड वाला पार्ट है हमारे पास seven multiply by one is equal to seven कि सेवन को वन के साथ मल्टीप्लाई करें तो सेवन अगेन आता है, ये सबको पता है, लेकिन इस प्रॉपर्टी को नाम दिया जाता है मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी ठीक है? कि किसी भी नंबर को वन के साथ मल्टीप्लाई करने से वो इटसेल्फ नंबर आंसर आता है तो इस प्रॉपर्टी का नेम है मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी उसके बाद फोर वाला हमारे पास पार्ट है x greater than y और x is equal to y और x less than y अगर दो हमारे पास दो गिवन नंबर हो, उनकी तीन पॉसिबिलिटीज हो सकती हैं। या तो x ग्रेटर हो सकता हो सकता है y से, या वो दोनों इक्वल हो सकते हैं, या x जो है वो लेस हो सकता है y से। तो इस प्रॉपर्टी को नाम दिया जाता है ट्राइकोटोमी ठीक है? ट्राइकोटोमी ठीक है? प्रॉपर्टी ये आपके पास है ट्राइकोटोमी प्रॉपर्टी हो जाती है। उसके बाद आपके पास है इसका फिफ्थ वाला पार्ट फिफ्थ वाले में है A multiply by B is equal to B multiply by A तो इनकी भी सिंपल दो नंबर्स हैं, इनकी रिप्लेसमेंट की हुई है, जगह तब्दील की हुई है, इसको भी बोला जाता है कमोटेटिव प्रॉपर्टी कमोटेटिव प्रॉपर्टी, और विद रिस्पेक्ट टू मल्टीप्लाई का साइन है तो विद रिस्पेक्ट टू मल्टीप्लिकेशन लिख लेंगे। उसके बाद सिक्स वाला, सिक्स वाले में A plus C is equal to B plus C such that A is equal to B, मतलब ये सी और ये सी देखें ना कि सी हमको, अ, हम जो है उस साइड पे लेके जाके तो वो जीरो कर देते हैं और हमारे पास से रिमेनिंग ये बचता है। तो इस तरह की जो प्रॉपर्टी होती है कि अगर A plus C is equal to B plus C हो तो A is equal to B, simple ये और ये आपस में कैंसिल हो जाएंगे, A is equal to B बच जाएगा। इसको बोला जाता है, अ, एडिटिव प्रॉपर्टी। क्या बोला जाता है? Cancellation, sorry, cancellation law with respect to addition. ये कैंसिल हो चुका हुआ है, cancellation property with respect to, uh, addition, ठीक है, प्लस के लिए ये। उसके बाद आपके पास है सेवन वाला, इसका सेवन वाले में हमें गिवन दिया हुआ है, अ, five plus minus five is equal to zero. Five plus minus five मतलब फाइव का साइन चेंज किया हुआ है, तो इस, ये जो है एक दूसरे के साइन का सिंपल डिफरेंस है। जब साइन का सिंपल डिफरेंस हो, आंसर एडिटिव आइडेंटिटी आए, तो ये आपस में होते हैं एडिटिव इनवर्स। आप इसको राइट करेंगे एडिटिव इनवर्स। उसके बाद इसका जो एट वाला पार्ट है वो है seven multiply by one by seven is equal to one. अब सेवन को वन बाय सेवन के साथ मल्टीप्लाई करके वन आंसर आ रहा है, तो सेवन और वन बाय सेवन एक दूसरे के मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स होंगे, ठीक है। तो मतलब अगर फ्रैक्शन का चेंज होगा तो मल्टीप्लिकेट, अ, मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स होंगे, और अगर सिंपल साइन का डिफरेंस होगा तो वो एडिटिव इनवर्स होंगे। तो आप इसको राइट कर लेंगे, ये है multi, sorry, multi, multiplicative inverse, ठीक है। उसके बाद इसका एट वाला पार्ट, अ, सॉरी, नाइन वाला पार्ट है। नाइन वाला पार्ट हमारे पास A greater than B such that A C greater than B C और सी ग्रेटर देन जीरो, ठीक है। तो A greater than B is equal to C, simple क्या है, सी बोथ साइड में मल्टीप्लाई किया हुआ है, तो इसको बोलते हैं multiplicative property, multiplicative property, simple इसको मल्टीप्लिकेटिव प्रॉपर्टी का नेम दिया जाता है। ओके, उसके बाद है क्वेश्चन नंबर टू। क्वेश्चन नंबर टू में हमने बताना है कि, अ, fill in the following blanks by uh, setting the properties of real numbers used. ये हमें क्वेश्चन गिवन दिया हुआ है three x plus three into y minus x, ठीक है। इसमें हमने बताना है कि कौन कौन सी प्रॉपर्टी यूज की हुई है। वो स्टेप भी नीचे लिखे हुए हैं, वो राइट कर लेते हैं। वो स्टेप्स कुछ इस तरह के हैं कि three x plus three y minus three x is equal to three x minus three x, ठीक है, इधर ले आएंगे, plus three y is equal to, इसका आंसर जीरो लिखा हुआ है, प्लस थ्री वाई, और अगेन आपके पास फाइनल आंसर आएगा थ्री है। तो ये आपके पास बुक पे गिवन दिया हुआ है। हमने बताना है कि ये जो काम हुआ है किस किस प्रॉपर्टी के मुताबिक हुआ है। तो सबसे पहले देखें कि थ्री जो है, इस ये तीन नंबर्स हैं वन टू एंड थ्री, और थ्री अंदर डिस्ट्रीब्यूट हुआ हुआ है, तो इसको बोलेंगे लेफ्ट डिस्ट्रीब्यूट। लेफ्ट साइड से डिस्ट्रीब्यूट हुआ हुआ तो लेफ्ट डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ बोलते हैं। तो ये आपके पास क्या बन जाएगा, लेफ्ट डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी, ठीक है, uh, with respect to addition to subtraction, uh, multiplication to subtraction, left distribution, uh, property simple लिख लेंगे आप, ठीक है। ये लेफ्ट डिस्ट्रीब्यूशन है। उसके बाद ये, ये जो माइनस थ्री है उठा के इस साइड पे लाया हुआ है, ठीक है, ये थ्री वाई इधर और ये इधर, मतलब इनकी रिप्लेसमेंट की हुई है। तो ये आप बोलेंगे कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी है, कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी, और किसके रिस्पेक्ट से, विद रिस्पेक्ट टू एडिशन है, ठीक है। तो ये with respect to addition write कर लेंगे। अब थ्री एक्स में से माइनस थ्री एक्स माइनस किया हुआ है, जीरो आंसर हुआ है, ये प्लस का थ्री एक्स है, ये माइनस का थ्री एक्स है, तो इन दोनों का आंसर क्या आया हुआ है, जीरो, एडिटिव आइडेंटिटी आया हुआ है। तो ये दोनों आपस में मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स हैं, इनको, अ, सॉरी मल्टीप्लिकेटिव नहीं, अ, अ, एडिटिव इनवर्स, ऐड हो रहे हैं ना, तो एडिटिव इनवर्स लिखेंगे, एडिटिव इनवर्स हो जाएंगे, ठीक है। उसके बाद ये जीरो किसी भी नंबर में ऐड किया जाए तो उस पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ता, तो ये होती है एडिटिव आइडेंटिटी, एडिटिव आइडेंटिटी, ठीक है। तो ये आपके पास क्वेश्चन नंबर टू है। सिंपल आपने जो जो प्रॉपर्टी इसके अंदर यूज की हुई है उसका नेम लिखना है आपने। उसके बाद हमारे पास थर्ड क्वेश्चन है, उसमें भी हमने सिंपल बताना है कि कौन कौन सी प्रॉपर्टी, अ, यूज की हुई है। तो फर्स्ट है ट्वेंटी फोर स्क्वायर रूट है plus zero is equal to twenty four. तो आपको नजर आ रहा होगा कि जीरो जिस भी नंबर में ऐड किया जाए वही नंबर अगेन आता है, तो इस प्रॉपर्टी को नेम दिया जाता है एडिटिव आइडेंटिटी, ठीक है। सेकंड है minus two by three multiply by five plus seven by two is equal to minus two by three multiply by five और plus minus two by three multiply by seven by two. तो ये माइनस टू बाई थ्री अंदर डिस्ट्रीब्यूट किया हुआ है, डिस्ट्रीब्यूट का मतलब है डिवाइड करना, तकसीम करना, ठीक है। तो minus two by three five के साथ भी मल्टीप्लाई हुआ हुआ है और सेवन बाई टू के साथ भी, लेफ्ट साइड से मल्टीप्लाई हुआ है, तो इसको बोलेंगे left distributive property, left distributive property under multiplication to addition, ठीक है। सिंपल मैं शॉर्टकट में लिख लेने लगा हूँ, मल्टीप्लिकेशन टू एडिशन, मल्टीप्लाई से एडिशन में जो डिस्ट्रीब्यूट हो गया हुआ। उसके बाद इसका थर्ड वाला पार्ट है, थर्ड वाला पार्ट है pi plus minus pi is equal to zero. तो एक नंबर है, जो भी नंबर है, नंबर का साइन सिर्फ चेंज किया हुआ है, तो नंबर का सिर्फ साइन चेंज करके तो आंसर तो जीरो ही आना प्लस करने के बाद। तो ये एक दूसरे के हैं एडिटिव इनवर्स, एडिटिव इनवर्स। उसके बाद इसका फोर वाला पार्ट है square root three multiply by square root three, ये डॉट का मतलब मल्टीप्लाई है, is real, इसका आंसर क्या आता है, रियल आता है। तो आता है वाकई में रियल आएगा इसका आंसर। इसको जब मल्टीप्लाई करेंगे तो आंसर थ्री आएगा। तो दो रियल नंबर, ये ये भी रियल नंबर है और ये भी रियल नंबर है, तो दो रियल नंबर को मल्टीप्लाई करने से अगेन रियल नंबर आ जाए तो ये होता है क्लियर प्रॉपर्टी। क्या होती है, क्लियर प्रॉपर्टी, ठीक है। उसके बाद फिफ्थ है minus five by eight, minus five by eight multiply by, इधर माइनस इधर लिखा माइनस एट ओवर फाइव। तो देखिए फाइव बाई एट है, ये क्या है एट बाई फाइव है, दोनों की फ्रैक्शन चेंज है, तो आंसर ऑटोमेटिकली वन ही आना है, ये सारे कैंसिल हो जाने हैं आपस में, तो कैंसिलेशन होने के बाद आंसर वन आ जाएगा। तो जब एक मल्टीप्लाई करने से आंसर वन आंसर आ जाए तो वो दोनों आपस में एक दूसरे के मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स होते हैं, सॉरी मल्टीप्लिकेटिव मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स, ठीक है। तो आपकी ये exercise MCQs point of view से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आपने इसमें क्या बताना होगा कौन कौन से नंबर्स में कौन कौन सी प्रॉपर्टीज़ यूज़ होती हैं। तो अगर आपको कोई किसी भी किस्म की कन्फ्यूजन होती है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। अल्लाह हाफिज़।